हाय दोस्तों, Sai is here back with another interesting video. और आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ Keep Quassa Android 10 version 2.2 रोम का हमारे poco F1 डिवाइस पे। रोम जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगे, एक बार इसको ट्राई करने को बोलूँगा, काफ़ी ज़्यादा सही आउटपुट दे रहा है। तो इसका टोटल डिटेल रिव्यू करने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा एंड तक के देखना, हर एक चीज़ डिटेल में कवर करूँगा। लेकिन उससे पहले चैनल पर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे टेलीग्राम ग्रुप और चैनल को ज्वाइन करना, वहाँ पर इंपॉर्टेंट फाइल्स और अपडेट्स मैं प्रोवाइड करते रहता हूँ। So without any wasting of time let's begin. तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं अबाउट सेक्शन से। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो स्मूथनेस बहुत ही ज़्यादा कमाल लग रही है। अबाउट सेक्शन पे हम आ चुके हैं, यहाँ पर हम चलते हैं फर्मवेयर इन्फॉर्मेशन पे। तो एंड्रॉइड 10 पे रोम रन कर रहा है कीप कॉसा। कॉसा का यहाँ पे वर्जन आप देख सकते हो वर्जन 2.2 है सू सी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देख सकते हो मेंटेनर का वगैरह यहाँ पे नाम मेंशन देखने को मिलेगा। जो सिक्योरिटी पैच है वो जनवरी 2024 का सिक्योरिटी पैच है। और यह कर्नल आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है ये, ठीक है। लिथल करके यहाँ पर कर्नल आपको देखने को मिलेगा। और सबसे अच्छी बात मैं बोलूँ तो इस कर्नल के साथ आपको कर्नल एसयू का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। जैसे कि आप देख सकते हो कर्नल एसयू सपोर्ट के साथ ये रोम आपको देखने को मिल जाती है। बात करूँ सेफ्टी नेट के बारे में तो सबसे पहले तो प्ले इंटीग्रिटी चेक करते हैं। तो जो प्ले इंटीग्रिटी है वो आपको यहाँ पर बेसिक इंटीग्रिटी जो है वो मीट देखने को मिलेगी, मतलब पास देखने को मिलेगी। बात करूं सेफ्टी नेट के बारे में तो जो सेफ्टी नेट है वो भी यहाँ पर आपको पास देखने को मिलेगा, बिल्कुल सही है। यहाँ पर बैंकिंग ऐप्स वगैरह आराम से आप यूज़ में ले सकते हो। डिवाइस जो है वो सर्टिफाइड देखने को मिलेगा। चलो अब बात करते हैं यहाँ पर जो कैमरा है उसके साथ आपको कुछ ये वाला देखने को मिलता है, आप इसको यूज़ में ले सकते हो या फिर जी कैम यूज़ करना पड़ेगा पुराने वर्जन का। आई गेस कुछ 7.2 का कुछ जी कैम आप यूज़ कर सकते हो, वो अच्छे से वर्क करेगा इसमें। Then C Linux status enforcing है तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं, आप आराम से इसको यूज़ में ले पाओगे, कोई सिक्योरिटी से रिलेटेड इश्यूज नहीं होगी। देन गूगल फोटोज़ के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर जो है स्पूफिंग है कि नहीं वो चीज़ चेकआउट करते हैं। तो ये लिटिल बिट टाइम ले रहा है लोड होने के लिए, जैसे कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको स्पूफिंग मिल जाती है, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर स्पूफिंग अवेलेबल है भाई, एंड्रॉइड 10 रोम और स्पूफिंग अवेलेबल है, जो कि मेरे को काफ़ी सही लगा। देन यहाँ पर अगर मैं बात करूँ गूगल फीड की, तो गूगल फीड में स्मूथनेस एकदम ही ओपी लेवल की यहाँ पे स्मूथनेस देखने को मिली है, जैसे कि आप देख सकते हो स्मूथ है बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं होगी। और यहाँ पर अब मैं बात करूँ हे गूगल ओके गूगल की, तो वो चीज़ यहाँ पर आपको वर्किंग में देखने को नहीं मिलने वाली है, तो इस चीज़ को आपको नोट डाउन करना है। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर मेरे को सही लग रही है। देन कॉलिंग के बारे में बात करते हैं, तो यहाँ पर मैं कॉलिंग पे यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ कि इसका यूआई कुछ कैसे देखने को मिलता है। सो ये जैसे आप देख पा रहे हो कुछ वन प्लस डायलर जैसा यूआई है इसका, कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह कर सकते हो और परफेक्टली वर्क करती है, ठीक है। और यहाँ पर जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है वो भी बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं होगी। बात करूँ ऐप ओपनिंग के बारे में, तो उसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है, आप देख सकते हो आपके आंखों के सामने है सारी चीज़ें, आप देख ही पा रहे हो। स्मूथनेस, ऐप ओपनिंग, एनिमेशंस बिल्कुल स्मूथ है, कोई इश्यूज़ नहीं है, बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा मक्खन जैसी स्मूथनेस आपको देखने को मिलेगी, जैसे कि आप देख सकते हो, राइट।
देन उसके बाद हम बात करते हैं थोड़ा सा कस्टमाइजेशन के बारे में। तो चलो कस्टमाइजेशन के बारे में बात करूँ तो इंटरनेट के ऊपर आता हूँ और जो मोबाइल नेटवर्क होता है उसके ऊपर आ जाते हैं और यहाँ पर प्रीफर नेटवर्क जो है वो यहाँ पर आप लॉक कर सकते हो। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा सही रहेगी, आप यहाँ पर प्रीफर नेटवर्क जो है लॉक कर पाओगे। देन बात करते हैं डिस्प्ले की। डिस्प्ले के ऊपर यहाँ पे डार्क थीम है, तो डार्क थीम को मैं कुछ इस तरह से ऑन करता हूँ और डार्क थीम बिल्कुल अच्छे से वर्किंग मिलेगा। शेड्यूल सेट कर सकते हो वैसे, ऑटो ब्राइटनेस बिल्कुल परफेक्टली वर्किंग है। नाइट लाइट के बारे में बात करूँ तो वो भी बिल्कुल सही वर्क कर रहा है, कोई इश्यूज़ नहीं उसमें। लाइव डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर जो है colour calibration, picture adjustment, reading mode, colour profiles, इन चीज़ों को आप एडजस्ट या फिर सेट कर सकते हो। बात करूँ नॉच बिहेवियर की तो इस तरह से मैं हाइड कर देता हूँ और जैसे कि आप देख सकते हो नॉच हाइड हो चुका है, तो इस तरह से आप इसको यूज़ में ले सकते हो। थोड़ा सा यूआई रिस्टार्ट होता है तो उसको आप इग्नोर करना। बाकी यहाँ पे डबल टैप टू वेक और डबल टैप टू स्लीप बिल्कुल यहाँ पर परफेक्टली वर्किंग है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली इसमें। बाकी यहाँ पे फॉन्ट साइज, डिस्प्ले साइज इनको एडजस्ट कर सकते हो। गेम ड्राइवर प्रेफरेंस का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे सिलेक्ट ग्राफिक्स ड्राइवर का ऑप्शन है, तो यहाँ पर उनको आप सिलेक्ट कर पाओगे, ठीक है। और बाकी यहाँ पे लॉक स्क्रीन डिस्प्ले के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आपको देखने को मिल रही है, जैसे कि यहाँ पर डिस्प्ले म्यूजिक विजुअलाइजर का ऑप्शन है, ठीक है। डिसेबल ऑन लॉक स्क्रीन, जो पावर मेनू होता है उसको आप लॉक कर सकते हो, मतलब लॉक स्क्रीन पे आप उसको डिसेबल कर सकते हो। ऑलवेज ऑन का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, तो वो बैटरी खाएगा, उसको मत ही यूज़ करना, ठीक है। बाकी वेक ऑन प्लग, जब बैटरी आप कनेक्ट करोगे, आई मीन सॉरी चार्जर आप कनेक्ट करोगे तो वहाँ पे वेक ऑन प्लग का ऑप्शन मिल जाएगा। देन बात करें यहाँ पे बैटरी वाले ऑप्शन की, तो थर्मल प्रोफाइल्स का यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिलता है। तो जो भी गेम खेलते हो उसको परफॉर्मेंस पे सेट कर देना तो काफ़ी अच्छा आउटपुट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। देन यहाँ पे जो है आपको बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन है। देन यहाँ पे जो है चार्ज लाइट वाला ऑप्शन देखने को मिलता है। उसके बाद लो लाइट, मतलब जब बैटरी लो होती है तो ब्लिंक लाइट का ऑप्शन है। देन यहाँ पे बैटरी चार्ज वार्निंग का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सबसे अच्छी बात स्मार्ट चार्जिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। आप अपना ट्रिगर सेट कर सकते हो, मैंने 90 सेट किया। इस तरह से आप इसको ट्रिगर पे सेट कर सकते हो, start triggering and stop triggering, और इससे जो है आपकी बैटरी जो है ना फूलने से बच जाएगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल ऑप्शन है, ठीक है। तो आप इसको यूज़ में ले सकते हो। बाकी बैटरी जो होता है उसकी कैपेसिटी हो गई या फिर साइकिल्स हो गए, वो सारी चीज़ें यहाँ से आप देख पाओगे। देन साउंड के बारे में बात करूँ तो साउंड के ऊपर मैं आ चुका हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हो। यहाँ पे जो है आपको कुछ मी साउंड इन्हांसर का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसको आप चाहो तो यूज़ में ले पाओगे। देन ऐप्स के ऊपर आता हूँ। ऐप्स के ऊपर आओगे तो डिफ़ॉल्ट ऐप्स के ऊपर आते हैं, तो यहाँ पे शेडी लॉन्चर मिलता है। आई गेस ये लॉन्चर हमें हैवक ओएस में भी देखने को मिलता था, सेम लॉन्चर, राइट ना। और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। बाकी यहाँ पर जो है ऐप ड्रॉअर वगैरह यहाँ पे ऑप्शंस बहुत सारे हैं। ऐप ड्रॉअर के ऊपर हिडन ऐप्स का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आप ऐप्स को हाइड कर पाओगे, तो ये वाला ऑप्शन सही है। देन ग्रिड है, आइकन्स है, जेस्चर्स वगैरह कुछ दिए हैं, डबल टैप टू स्लीप वगैरह का।
और यही कुछ आपको ऑप्शंस मिलते हैं इस लॉन्चर के अंदर। देन उसके बाद अगर हम बात करें कुछ और ऑप्शंस की तो चलते हैं हम सिक्योरिटी के ऊपर। और यहाँ पर फिंगरप्रिंट सेंसर, फेस अनलॉक, सारी चीज़ें बिल्कुल मस्त वर्क कर रही है। ऐप लॉकर का सपोर्ट यहाँ पर है, वहाँ पर हम हाइड कर सकते थे, यहाँ पर आप ऐप को लॉक कर सकते हो, ठीक है। Face unlock, I R face unlock एकदम इंस्टेंट और फास्ट वर्क करता है, कोई दिक्कत नहीं देने वाला है आपको इसमें। देन बात करें यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस की तो अदर पे टैप करता हूँ तो यहाँ पे अदर पे कुछ ये वाला ऑप्शंस है। तो जो मेन हमारा कस्टमाइजेशन सेक्शन होता है वो ऊपर मिलेगा कीप कॉजा के नाम से। तो कीप कॉसा के ऊपर हम टैप करते हैं और कीप कॉसा के ऊपर टैप करने के बाद यहाँ पर आपको बिल्कुल पूरा कस्टमाइजेशन का सेक्शन देखने को मिलेगा। तो चलते हैं स्टेटस बार के ऊपर। सबसे पहले तो आप यहाँ पे ट्रैफिक इंडिकेटर इनेबल कर सकते हो और उसमें थोड़े से मॉडिफिकेशंस जैसे कि फॉन्ट्स चेंज कर सकते हो, उसका हाइड एरो कर सकते हो, तो ये कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे। देन नीचे चलोगे तो यहाँ पर जो है misc signal and wifi icon settings के ऊपर टैप करता हूँ तो यहाँ पर मैं मोबाइल टाइप कस्टम लेआउट वगैरह इनेबल कर सकता हूँ और थोड़ा सा इसमें भी कस्टमाइजेशन आप कर पाओगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम फिर से चलते हैं, बैक आ चुके हैं वैसे स्टेटस बार के ऊपर। और उसके बाद नीचे देखोगे तो यहाँ पे स्टेटस बार टॉप पैडिंग है, लेफ्ट पैडिंग, राइट पैडिंग के ऑप्शंस आपको मिलेंगी। देन यहाँ पे सिस्टम आइकन, सिग्नल आइकन्स, इनको आप थोड़ा सा मॉडिफिकेशन दे सकते हो जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर, ठीक है। तो ये कस्टमाइजेशन है, थोड़ा सा अलग टाइप में आपको शो किया गया है, बट वही चीज़ें हैं जो हमें नॉर्मली हम मॉडिफाई करते हैं। बाकी कलर्ड आइकन्स आप इनेबल में ले सकते हो, बाकी क्लॉक स्टाइल और ये सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। देन बात करें थीम्स की तो थीम वर्क के ऊपर आते हैं तो यहाँ पे एंशिएंट कलर है और जो बॉडी फॉन्ट्स है वो कुछ दिए हैं। देन उसके बाद वाईफाई आइकन है और सिग्नल आइकन्स भी आपको डिफरेंट टाइप के देखने को मिल जाएंगे। हाँ, एंड्रॉयड 14 जैसे कुछ कुछ चीज़ें हैं बट उनके नाम थोड़े से डिफरेंट यहाँ पे हैं, बट यहाँ पे वो कस्टमाइजेशन आपको एडेड मिलेगा। ये एंड्रॉयड 10 रोम है लेकिन यहाँ पे कस्टमाइजेशन देख पा रहे हो, यहाँ पे एंड्रॉयड 14 जैसे कस्टमाइजेशन कुछ कुछ दिए गए हैं। बात करते हैं क्विक सेटिंग्स की, तो यहाँ पर जो है ब्राइटनेस स्लाइडर हम ऑलवेज शो सेट कर लेते हैं, ऑटो ब्राइटनेस का आइकन सेट कर सकते हैं। बाकी क्यू एस ड्रैग हैंडल का ऑप्शन वगैरह है यहाँ पर और काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पे देखने को मिल जाती हैं जो कि थोड़े से न्यू ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। Data uses in Q S panel daily पे सेट करूँगा तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो तो यहाँ पर हम जो भी डेटा यूज़ करेंगे उसका जो है हमें डाटा हमें शो कर देगा ये, बट प्रेजेंटली यहाँ पे अभी कुछ शो नहीं हो रहा है। आई गेस ये ऑप्शन वर्किंग में होना चाहिए बट प्रेजेंटली तो शो नहीं कर रहा है वो। देन बात करें कुछ और ऑप्शंस की तो नोटिफिकेशन हेडर का वगैरह ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। तो इसमें ये भी चीज़ें देखने को मिलेंगी। बैकग्राउंड ओपेसिटी सेट कर सकते हो, टाइटल विजिबिलिटी का ऑप्शन है, वाइब्रेट ऑन टच मतलब क्यू एस पैनल पे जो भी आप टाइल को इनेबल करोगे तो वाइब्रेट वाला फील मिलेगा। और स्टाइल पे जो है क्यू एस टिंट का ऑप्शन मैंने इनेबल किया, जैसे कि आप देख पा रहे हो थोड़ा सा अभी ये भरे भरे से लग रहे हैं हमारे जो नोटिफिकेशन पैनल पे आइकन से वो। बाकी रोज़ और कॉलम्स एडजस्ट कर पाओगे, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती है। क्विक सेटिंग्स के ऊपर ये चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। देन बात करते हैं यहाँ पर बटन्स के ऊपर। बटन्स के ऊपर नेविक बार जो होता है, नेविगेशन स्टाइल जो होती है, उसको आप नेविगेशन बार यूज़ करो या फिर नेविगेशन जेस्चर्स यूज़ कर सकते हो। रोटेशन बटन भी ऑप्शन मिल जाता है, अगर नहीं पसंद है तो बंद कर सकते हो आप। मतलब कुछ इस तरह से हम करते हैं। ये देखो नोटिफिकेशन, आई मीन ये जो बटन है मैं इसको बंद कर दूंगा तो वो हमें नहीं शो होगा, जैसे कि देख पा रहे हो शो नहीं हो रहा है, राइट। तो ये रोटेशन बटन आपको पसंद नहीं है तो आप बंद कर सकते हो। पावर मेनू के बारे में बात करूँ तो एडवांस स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इसको आप यूज़ में ले पाओगे। देन बाकी यहाँ पे ऑप्शंस हैं, जैसे कि यहाँ पे disable on lock screen power menu को कर सकते हो, क्विक टॉर्च यूज़ में ले सकते हो। वही हमारे जो पुराने ऑप्शन हैं थोड़े से नाम बदल के यहाँ पे एडेड देखने को मिलेंगी। जेस्चर्स के ऊपर जो है जंप टू कैमरा का ऑप्शन है और स्वाइप टू स्क्रीनशॉट का ऑप्शन कुछ मिल जाएगा कुछ इस तरह से, और लॉन्ग स्क्रीनशॉट वगैरह आप ले सकते हो, दिक्कत नहीं देगा ये। देन उसके बाद हम चलते हैं लॉक स्क्रीन पे, हमने देख लिए चीज़ें नहीं। लॉक स्क्रीन के ऊपर यहाँ पर बैटरी इन्फॉर्मेशन जब चार्ज करते हो तब आपको देखने को मिलेगी। और भी काफ़ी सारे ऑप्शन है। चार्जिंग एनिमेशन आपको जो फ्लैश हो गया, वेव वाला ऑप्शन नहीं है यहाँ पे, ओके। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से चार्जिंग एनिमेशन मिल जाती है। टैप टू स्लीप का ऑप्शन है, फिंगरप्रिंट ऑथेंटिकेशन वाइब्रेशन का ऑप्शन है, सिक्योर पावर मेनू का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। और नीचे क्विक सेटिंग्स है और यहाँ पर कुछ इस तरह की चीज़ें हमें देखने को मिल जाएंगी। बात करें नोटिफिकेशंस की तो यहाँ पर जो है आपको शो नोटिफिकेशन काउंट का ऑप्शन मिलता है और नीचे चलेंगे तो और भी वही ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि किल ऐप बटन का वगैरह ऑप्शन है और नीचे जैसे कि नॉइसी नोटिफिकेशंस इनेबल डिसेबल आप कर सकते हो। तो ये कुछ कस्टमाइजेशन मिल जाता है हमें। बात करते हैं एनिमेशंस की, तो एनिमेशंस के ऊपर जो है डिसेबल ट्रांजिशन एनिमेशंस आपको मिलता है। आप चाहो तो इसको यूज़ में ले सकते हो या फिर इसको बंद ही रहने दो। देन बात करते हैं यहाँ पर कुछ और ऑप्शंस की, तो चलते हैं बैटरी के ऊपर। तो जो चार्जिंग एनिमेशन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। देन आइडियल मैनेजर कर का ऑप्शन मिलता है। उसके बाद यहाँ पर बैटरी बार का ऑप्शन है, इनेबल चार्जिंग एनिमेटर का ऑप्शन मिल जाता है। देन यहाँ पे जो है टॉगल कलरफुल बैटरी आइकन, मैं इसको इनेबल करता हूँ, यूआई रिस्टार्ट होगा और उसके बाद जो है वो आपको कलरफुल आइकन्स जो होती है वो यहाँ पे शो होगी, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर। अब यहाँ पे आप नोट डाउन करना, जस्ट अ सेकेंड। तो जैसे आप देख सकते हो यहाँ पर येलो कलर का कुछ शो हो रहा है बैटरी, ठीक है ना। तो जब भी यहाँ पे पूरा वाइट था, आई मीन ब्लैक था, तो अभी येलो कलर का शो हो रहा है। मतलब यहाँ पे बैटरी जितनी जितनी भरी रहेगी उसके हिसाब से हमें यहाँ पर जो है शो होगी चीज़ें, ठीक है। तो सही है वैसे, अच्छा लग रहा है देखने में ये चीज़। देन उसके बाद हम बात करें कुछ और ऑप्शंस की, तो बैटरी स्टाइल आप डिफरेंट टाइप के सेट कर पाओगे, परसेंटेज आप दिखा सकते हो। चलो मैं इसको इनसाइड में नहीं, इनसाइड में नहीं, लेफ्ट में रखता हूँ, तो कुछ इस तरह से शो होगा। Then battery percentage when charging आप इसको इनेबल कर पाओगे, ठीक है। शो लाइटनिंग सिंबल का ऑप्शन है, जब चार्ज पे लगाओगे सिंबल आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी बैटरी स्टाइल है, बैटरी लोकेशन आपको क्यूएस पैनल पे या फिर स्टेटस बार हेडर पे आप रख सकते हो। तो ये सारे ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलती है, राइट। चलो अब बात करते हैं यहाँ पर हम कुछ और ऑप्शंस की। तो मिसलिनियस के ऊपर आते हैं, तो स्मार्ट पिक्सल्स का ऑप्शन है, इसको इनेबल करने से आपकी बैटरी की बचत होगी। जो पिक्सल्स है कुछ कुछ जो होती है वो बंद हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है। आप परसेंटेज जो होती है पिक्सल्स की वो सेट कर सकते हो, फिफ्टी हो गया, एटी एट हो गया, ट्वेल्व हो गया, अपने हिसाब से, ओके।
देन उसके बाद सस्पेंड एक्शंस का ऑप्शन है, तो इसको आप सेट कर पाना कर सकते हो, ठीक है। बाद में यहाँ पर सेंसर ब्लॉक पर पैकेज का ऑप्शन मिल जाता है। शो वॉल्यूम पैनल जो होता है आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से हम कर सकते हैं, ठीक है, वॉल्यूम। और उसके बाद नीचे चलेंगे तो यहाँ पर अलाउ एप्लीकेशन डाउनग्रेड का ऑप्शन मिलता है, एड ब्लॉक का ऑप्शन है, तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल ऑप्शंस आपको मिलेंगी। गेमिंग मोड का ऑप्शन है, ठीक है। उसके बाद जी विजुअल मोड, उसके बाद स्क्रीनशॉट साउंड आप जो है बंद वगैरह कर सकते हो, स्क्रीनशॉट डिले जो है, और यहाँ पर विंडो सिक्योर फ्लैग, मतलब इग्नोर विंडो सिक्योर फ्लैग, इससे आप जो है रिस्ट्रिक्टेड ऐप्स में स्क्रीनशॉट वगैरह ले पाओगे। बाकी यहाँ पर अलाउ सिग्नेचर स्पूफिंग है, यूज़ स्टोरेज इंक्रिप्शन स्पूफिंग है, हायर एफपीएस को अनलॉक कर सकते हो गेम्स में। बाकी यहाँ पर जो है आपको गूगल फोटोज़ में स्पूफिंग मिल जाएंगी और नेटफ्लिक्स स्पूफिंग वगैरह है। सी लिनक्स स्टेटस यहाँ पर मोड जो है आपको देखने को मिलता है। बहुत सारी चीज़ें हैं और परसिस्ट अक्रॉस रीबूट का ऑप्शन भी मिलता है। तो ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाती है मिसलिनियस के अंदर। बहुत तगड़ा कस्टमाइजेशन देखने को मिलता है। मेरे को एंड्रॉइड 14 जैसा कस्टमाइजेशन, या फिर बोलूँ उससे ज़्यादा, या फिर बोलूँ कॉम्बिनेशन ऑफ एंड्रॉयड 14 या फिर एंड्रॉयड जो भी 10, 11, 12 जो है, सबके इसमें जो भी कस्टमाइजेशन था उन सबको यहाँ पर ऐड कर दिया गया, ठीक है। काफ़ी सही रोम है, स्मूथ है बिल्कुल, कस्टमाइजेशन बहुत ही ज़्यादा ओपी लेवल का है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर आप मॉडिफाई कर सकते हो। चलो अब बात करते हैं बैटरी बैकअप के बारे में। सो यहाँ पर मैं जैसे कि आप देख सकते हो जो बैटरी बैकअप है उसके हिसाब से अगर मैं इसको देखूँ तो जैसे आप देख सकते हो बैटरी ड्रेन जो है वो कुछ 19% हुआ है एक घंटे 11 मिनट में, और जो इसका एक्टिव ड्रेन है वो 15.97 है, और मतलब आप इसको पकड़ के चल सकते हो कि ये कुछ 16% बैटरी ड्रेन हो रही है, ठीक है, एक घंटे में। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा बैटरी बैकअप नहीं है इस रोम के अंदर, चार घंटे का कुछ आप बैटरी बैकअप पकड़ के चल सकते हो। यूजेस आपको पता ही है मेरा नॉर्मल रहता है, फिफ्टी परसेंट ब्राइटनेस, और यहाँ पर डिवाइस वाईफाई से कनेक्टेड होता है, और यहाँ पे मैं वीडियोस प्ले करता हूँ यूट्यूब पे। सो एक घंटे तक के ऐसी टेस्टिंग करने के बाद मेरे को ये कुछ बैटरी बैकअप मिली है जो कि मेरे को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी है इस रोम की। बैटरी बैकअप के मामले में मेरे को बिल्कुल इतना अच्छा नहीं लगा रहा रोम। चलो अब बात करते हैं यहाँ पर एंतुतु स्कोर की। तो परफॉर्मेंस में जो है चीज़ें चेकआउट करते हैं। तो परफॉर्मेंस के मामले में चीज़ें आप देख सकते हो, एंतुतु स्कोर फाइव लाख यहाँ पर आपको कुछ देखने को मिल जाएगा आपको ट्वेल्व थाउजेंड वन नाइन्टी कुछ स्कोर है एंतुतु स्कोर। और गीक बेंच फाइव स्कोर के बारे में बात करूँ तो वो भी चेकआउट कर लेते हैं। सो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो सिंगल कोर है फाइव ज़ीरो सिक्स, मल्टी कोर है टू थाउजेंड सेवेंटी नाइन, और जो सी पी यू थ्रॉटलिंग है वो नाइन्टी वन परसेंट यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पर ओवरऑल परफॉर्मेंस के मामले में ये रोम बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लेवल का आपको आउटपुट देगा। गेम प्ले वगैरह बहुत स्मूथ है, बिल्कुल रोम मक्खन है, मक्खन बिल्कुल, बहुत ही अच्छा आउटपुट स्मूथनेस देखने को मिलेगा। बट बैटरी बैकअप के मामले में मेरे को ये रोम मतलब डाउन चली गई, चार पाँच घंटे बहुत कम बैटरी बैकअप दे रहा है ये रोम। इवन इसी डिवाइस में मैंने इवोल्यूशन एक्स का लेटेस्ट जो अभी अभी रोम आया था उसको मैंने टेस्ट किया है एंड्रॉइड 14 का, तो इसमें 10 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम दे रहा था वो रोम।
बट ये रोम आपको चार पाँच घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम दे रहा है, ठीक है। लेकिन परफॉर्मेंस के मामले में बिल्कुल किलर परफॉर्मेंस निकाल के देगा आपको, सीरियसली बता रहा हूँ। गेम प्ले बहुत स्मूथ चलेगा, ओवरऑल पूरी रोम बिल्कुल मक्खन है, यहाँ पर कोई भी लैग नहीं है, कोई भी ग्लिच नहीं, बिल्कुल मस्त यहाँ पर चलेगा, बिल्कुल स्टेबल है रोम, ठीक है। बट बैटरी बैकअप के मामले में मज़ा नहीं आने वाला है। आप कर्नल वगैरह चेंज करके ट्राई कर सकते हो, वैसे एन जी के कर्नल वगैरह डाल के देख सकते हो, या फिर दूसरा कोई भी कर्नल आप ट्राई कर सकते हो, तो उसमें देख सकते हो आप कैसा आउटपुट है तो, ठीक है। तो ये कुछ था रिव्यू इस रोम का। बाकी रोम का मतलब फ्लैशिंग गाइड का वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। नॉर्मल रोम है, आप इसको नॉर्मल रिकवरी से फ्लैश कर सकते हो, ठीक है। बस तो आज के लिए इतना, अगले वीडियो मिलेंगे। वीडियो अगर पसंद आएगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर देना। तो बस bye bye, good bye, take.